भारती जंता पार्टी के प्रिदेश अदियक्षवा सांसद विश्नुदत शर्मा ने सोमवार को शिवाजी नगर के वॉट क्रमांग 45 वा बुद क्रमांग 169 पहुचकर दिवार लेखन किया पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने बताया कि ये अभियान भारती जंता पार्टी कमल का फूल बना करकी मोदी सरकार के स्लोगन के साथ ये अभियान लगतार चलता रहेगा प्रधान मंत्री के नेत्रतवु में लोगसभा के चुनाओं में हम एक बड़ फिर मोदी सरकार के नारों के साथ मैदान में उतर चुके हैं इस बार 2024 में भारती जंता पार प्रदेश के अंदर 64523 पूतों पर दीवार लेकन अपने हाद से प्रदेश के अध्यक्ष मुख्यमंत्री या सभी लोग करने वाले हैं एक बार फिर से मोधी सरकार ये स्लोगन के साथ भारती जनता पार्टी कमल का फुल बना करके एक बार फिर से मोधी सरकार के स्लोगन के साथ दीवार लेकन प्रत्य भूत पर सभी कारकरताओं ने करना प्रारंब किया है ये अभियान लगातार चलेगा और भारती जनता पार्टी जो धुलियां का सबसे बड़ा राजने तिक दल है लेकिन प्रधान मंत्री जी के नित्रतों में पूरे भारत के अंदर मनी नरेंद मोधी जी के नित्रतों में दोजार चौबीस के लोग सभाकित जुनाओं में हम फिर एक बार मोधी सरकार के नारे के साथ मैदान में उत्रें और प्रतेक बूत पर हम चुनाओ लड़ने की तैयारी भारती जनता पार्टी के कारकरतों में किया हर बूत पर दीवार लेकर के साथ पर चार परसाभी कर रहा है और गरीब कल्याण की योजनाओं के साथ जो प्रधान मंतरी नरेंद मोधी जी के नित्रतों में हर गरीब का जीवन बदलाए इस आधार पर बागे बढ़े हैं इस बार चुनाओं में दोजार चौबीस में इतिहास बनेगा यसे 22 तारीक को राम लला बराजमान हो रहे हैं आधार